कार्यक्रम में श्रोताओं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस कार्यक्रम में हमारे मेहमान हैं शहर के जाने माने न्यूरोसर्जन डॉक्टर केतन गुजराल। आज आपसे बातचीत का विषय रहेगा स्ट्रोक कारण, लक्षण और उपचार। डॉक्टर गुजराल, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज के इस कार्यक्रम में।
शुक्रिया आपका बहुत बहुत।
डॉक्टर केतन गुजराल, हम सभी जानते हैं कि आजकल चिकित्सा के क्षेत्र में जानकारी लगातार लोगों को प्राप्त हो रही है, लोग जागरूक भी हो रहे हैं और ख़ास तौर पर जब हम मस्तिष्क से जुड़ी समस्याओं की बात करते हैं तो वो बेहतर ढंग से जानते हैं। लेकिन आज जैसे कि हमारे कार्यक्रम का विषय है स्ट्रोक, तो हमारे श्रोता जानना चाहेंगे कि ये स्ट्रोक क्या है, आम व्यक्ति से क्या समझे।
देखिए, स्ट्रोक एक ब्रेन की बीमारी होती है। इसके अंदर जैसे हम हार्ट अटैक बोलते हैं, हार्ट अटैक में जैसे दिल का दौरा आना, तो इसको हम अगर आम भाषा में समझें तो ये है दिमाग का एक दौरा। तो ये दिमाग में दो कारणों से हो सकता है, मुख्य इसके दो ही कारण होते हैं। या तो जो खून ले जाने वाली ब्लड वेसल है हमारे दिमाग में, या तो वो ब्लॉक हो जाती है, जिसमें हम बोलते हैं जैसे क्लॉट आ गया, या तो वो एक कारण रहता है, या दिमाग की वही वेसल अगर रप्चर हो जाती है, फट जाती है और ब्लीडिंग हो जाती है ब्रेन में, तो ये दूसरा कारण रहता है। तो स्ट्रोक बेसिकली हमारे दिमाग में दो कैटेगरी के होते हैं, एक जिसमें खून नहीं पहुँचता है और एक जिसमें ब्रेन में ब्लीडिंग हो जाती है।
हम्म।
पहले वाले को हम इस्चेमिक स्ट्रोक बोलते हैं मेडिकल भाषा में, और दूसरे वाले को हम हेमोरेजिक स्ट्रोक बोलते हैं।
तो हमारे श्रोता ये भी जानना चाहेंगे कि ये क्या कुछ खास आयु वर्ग के लोगों को ही होता है?
ये वैसे तो ज़्यादातर देखा गया है कि 60-65 साल की उम्र के ऊपर मरीजों के अंदर ज़्यादा देखा जाता है, पर आजकल के लाइफस्टाइल को देखते हुए आजकल ये यंग एजेस में भी काफ़ी पाया जा रहा है। मतलब बिलो 40 भी ये पेशेंट्स काफ़ी आ रहे हैं हमारे पास आजकल स्ट्रोक के।
तो प्रारंभिक लक्षण क्या है? अगर किसी व्यक्ति को स्ट्रोक पड़ने वाला है तो क्या शरीर कुछ संकेत देता है?
जी हाँ, बिल्कुल। देखिए, स्ट्रोक के जो मेन लक्षण होते हैं, स्ट्रोक में एक्चुअली होता क्या है कि ब्रेन के उस एरिया को खून नहीं पहुंच पाता है, या तो वो ब्लॉक क्लॉट होने की वजह से या वो ब्लीडिंग होने की वजह से। तो बेसिकली ब्रेन के डैमेज होने की वजह से हमारी बॉडी में लक्षण आते हैं। इसमें चेहरे पे तिरछापन या टेढ़ापन आना, या किसी भी हाथ पैर में एकदम से, जिसको बोलते हैं सडनली, हाथ पैर में सुनपन या कमजोरी आ जाना, खासकर बॉडी के या तो राइट साइड में या लेफ्ट साइड में एक साथ आ जाना, स्ट्रोक का एक बहुत प्राइम लक्षण होता है। ज़बान का लड़खड़ाना, या कोई भी बात को अगर हम जैसे मरीज से बात करें तो उसका उस बात को समझ ना पाना, जो कि एकदम अभी तुरंत हुआ हो, ये भी एक स्ट्रोक का बहुत इंपॉर्टेंट लक्षण है। नज़र में दो दिखाई देना या एक आंख से कम दिखाई देना भी स्ट्रोक का लक्षण होता है।
तो इसके पीछे प्रमुख कारण क्या है डॉक्टर गुजराल?
देखिए, जैसे ही मैंने आपको बताया कि स्ट्रोक में क्या होता है कि ब्रेन को जो ब्लड वेसल जो हमारी ब्लड लेके जा रही होती है, वो जब किसी कारणवश या तो क्लॉट हो जाती है या वो फट जाती है, तो ब्रेन के उस हिस्से को खून ना मिल पाने की वजह से उस हिस्से का फंक्शन चला जाता है। तो ब्रेन में हमारे यहाँ जैसे जो हमारे प्रकृति ने बनाया है कि जो लेफ्ट वाला ब्रेन है वो राइट वाली बॉडी को संभालता है और जो राइट वाला ब्रेन है वो लेफ्ट वाली बॉडी को संभालता है। तो जैसे हम एग्जाम्पल उदाहरण तौर पे अगर हम देखें कि राइट साइड में हमें स्ट्रोक आया है तो हम देखेंगे कि मरीज के लेफ्ट हाथ और लेफ्ट पैर में पैरालिसिस या कमजोरी आ गई होती है और उसके वही उस ऑपोजिट साइड के जो चेहरा होता है उसमें भी कमजोरी आ जाती है। तो ये बेसिकली ब्रेन का वो एरिया डेड होने की वजह से जो हमारा कंट्रोल है बॉडी का, क्योंकि जो बॉडी का कंट्रोल है वो पूरा ब्रेन से ही होता है, तो ब्रेन में उस एरिया में डैमेज होने की वजह से ऑपोजिट साइड में वीकनेस या सेंसरी लॉस हो सकता है, जैसे छूना का कम पता लगना या हाथ से कोई चीज़ छूट जाना, ये सब लक्षण हो सकते हैं उसके।
तो कौन लोग रिस्क में है, किन लोगों को स्ट्रोक होने की ज़्यादा संभावना है?
जी हाँ, ये बहुत अच्छा सवाल है। देखिए, स्ट्रोक सबसे ज़्यादा जो रिस्क फैक्टर है, बेसिकली हमें ये समझना है कि स्ट्रोक के रिस्क फैक्टर्स क्या हैं। तो जिन लोगों में ये रिस्क फैक्टर्स होंगे डेफिनेटली वही स्ट्रोक के रिस्क में रहेंगे। तो इसका सबसे इंपॉर्टेंट रिस्क फैक्टर है हाई ब्लड प्रेशर। देखिए, जिन लोगों में हाई ब्लड प्रेशर रहता है या सेकेंड नंबर पर कारण आता है डायबिटीज़, ये दो प्रमुख कारण हैं जो स्ट्रोक की कंडीशन ब्रेन में पैदा करते हैं। अब ब्लड वेसल में, ब्लड वेसल कहने का मतलब जिससे हमारा ब्लड का फ्लो जाता है, आप ऐसे समझिए जो पाइप है जो ब्रेन में आप खून लेके जाती है, उसका ब्लॉकेज होने से ही स्ट्रोक होता है। तो अगर आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा रहता है या आपको शुगर की बीमारी रहती है, या नंबर तीन जो प्रमुख कारण है वो है हाई कोलेस्ट्रॉल। तो आपका ब्लड प्रेशर, आपकी शुगर और अगर आपका कोलेस्ट्रॉल हाई रहता है तो आपकी जो ब्लड की वेसल है, जो आप एक समझिए पाइप है जो ब्रेन में खून लेके जा रही है, वो धीरे धीरे क्लॉट होने लग जाती है। क्लॉट का मतलब उसमें रुकावट आने लग जाती है। तो जिस कंडीशन में जब वो पूरी बंद हो जाती है, जिसको हम बोलते हैं एक्यूटली अभी क्लॉट आ गया है, तो उसकी कारण से ब्रेन का वो वाला हिस्सा फिर डेड होने लग जाता है और हमें स्ट्रोक के लक्षण दिखने लगते हैं।
डॉक्टर केतन गुजराल, जब अटैक हुआ, जो स्ट्रोक हुआ, उसके कितनी देर तक हमें फर्स्ट एड मिल जानी चाहिए ताकि कुछ बचाव हो सके?
जी। देखिए, स्ट्रोक के केस में कहा जाता है टाइम is brain. तो आप जितना टाइम वेस्ट करते जाएंगे स्ट्रोक के ऑनसेट होने के बाद, उतना हम पेशेंट की कंडीशन को और डिटीरियोरेट करते चले जाते हैं। मेडिकली ये चीज़ आपको, अगर हमें वो स्ट्रोक के क्लॉट को, अगर मान लो वो क्लॉट वाला स्ट्रोक आया है, मैंने आपको पहले ही बताया था दो टाइप के होते हैं, एक क्लॉट वाला एक ब्लीडिंग वाला। तो अगर क्लॉट वाला स्ट्रोक आया जो कि 85% केसेस में पेशेंट्स में देखा जाता है, तो उसके अंदर हमारे पास जो विंडो पीरियड होता है वो चार घंटे का होता है। चार घंटे के अंदर अंदर अगर हम उस क्लॉट को मेडिकली या सर्जिकली डिजोल्व कर सकें तो पेशेंट के लक्षण 90% तक रिजॉल्व कर जाते हैं और लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशन आने का चांस बहुत कम हो जाता है। इसीलिए कहते हैं टाइम is brain. आप जितना टाइम ब्रेन को ऑनसेट होने के बाद आप लगाएंगे उतना हम ब्रेन के डिटोरेट होने का चांस बढ़ जाएगा और उतना हम रिकवरी का चांस कम हो जाएगा।
जी, तो जैसे ही ये लक्षण प्रकट हो तुरंत हमें किसी योग्य चिकित्सक को दिखाना चाहिए।
बिल्कुल जी, बिल्कुल बिल्कुल
इसमें देरी जो है घातक हो सकती है।
बिल्कुल।
अब जानना चाहेंगे, आपने कहा कि या तो मेडिकली या सर्जरी के द्वारा, तो क्या इंजेक्शंस दिए जाते हैं पहले?
जी।
सर्जरी की आवश्यकता कब पड़ती है?
देखिए, ये डिपेंड करता है कि स्ट्रोक साइज़ में कितना बड़ा है, ब्रेन में वो कितने एरिया को इन्वॉल्व कर रहा है, क्या छोटा एरिया इन्वॉल्व किया है या उसने बड़ा एरिया इन्वॉल्व किया है। तो इस हिसाब से हम उसका पहले मेडिकल मैनेजमेंट शुरू करते हैं। अगर हमें लगता है कि वो साइज़ इतना लिमिट में, रेंज में है एज़ पर मेडिकल स्टैंडर्ड्स, तो हम उसको पहले खून पतला करने का इंजेक्शन देते हैं, उससे हम उसको डिसॉल्व करने की कोशिश करते हैं। ये तो पहला कंडीशन रहती है। अगर वो पेशेंट विंडो पीरियड जो मैंने आपको बताया चार घंटे का होता है, पेशेंट अगर चार घंटे के अंदर अंदर आ जाता है और अगर कंडीशन उसकी वो फुलफिल होती है कि उसको हम वो इंजेक्शन दे सकते हैं, तो हम उनको वो इंजेक्शन दे के उसका क्लॉट डिसॉल्व कर देते हैं। इससे फिर स्ट्रोक के सारे सिम्टम्स रिवर्स हो जाते हैं। पर यही चीज़ अगर चार घंटे के ऊपर निकल जाती है तो हम वो टाइम लूज कर चुके होते हैं, उसके बाद उस दवाई को देने का कोई फायदा नहीं होता। ये तो होती है मेडिकल मैनेजमेंट। इसमें सर्जिकल मैनेजमेंट में जो कि एक लास्ट रिजॉर्ट होता है, अगर स्ट्रोक का साइज इतना बड़ा हो, स्ट्रोक बेसिकली एक ब्रेन का एरिया है जो डेड हो गया है, जब भी कोई चीज़ डेड हो जाती है उसके आसपास सूजन आने लग जाती है, तो अगर जब उसके आगे सूजन बहुत ज़्यादा आने लग जाती है तब हमें ब्रेन को, अपने मस्तिष्क को, वो बेसिकली इतना ज़्यादा सूज रहा होता है कि उसको हमें फैलने की जगह देनी पड़ती है। इसके लिए हमें फिर ऑपरेशन करके ब्रेन की वो वाली उस तरफ की हड्डी को हटाना पड़ता है।
तो सर्जरी कितनी कारगर है?
देखिए, अगर आपको सर्जरी, स्ट्रोक में सर्जरी की ज़रूरत पड़ रही है तो ये एक अच्छी बात नहीं है, बट इसके लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस भी रहते हैं। पर फिर भी समय रहते हुए अगर स्ट्रोक की सर्जरी कर दी जाए तो फिर लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस कम देखे जाते हैं।
अब जानना चाहेंगे कि इससे बचाव का क्या तरीका है?
देखिए, जैसे मैंने आपको बताया कि ये high blood pressure, high cholesterol, diabetes, इन सब कंडीशंस के कारण ही पैदा होता है। जो इसके सबसे एक कॉमन बात है कि जो हार्ट अटैक के कारण होते हैं वही स्ट्रोक के कारण होते हैं। तो जैसे कि हम हार्ट अटैक के लिए ब्लड प्रेशर को अपने कंट्रोल रखें, अपनी शुगर को कंट्रोल रखें, अपने कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल रखें, तो यही सब कारणों को अगर हम कंट्रोल रखते हैं तो हम ब्रेन के स्ट्रोक से काफ़ी हद तक बच जाते हैं। सिगरेट स्मोकिंग, अल्कोहल एक बहुत बड़ा कारण है। आजकल यंग एज में जो देखा जा रहा है वो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा हम केसेस आ रहे हैं। तो सिगरेट स्मोकिंग एंड अल्कोहल भी काफ़ी बड़ा कारण बनता है। और एक जो सबसे बड़ा कारण है जो कि दिखाई नहीं देता या किसी स्कैन में नहीं आता है, वो है मेंटल स्ट्रेस। तो जितना मेंटल स्ट्रेस हम लेंगे उतना ये सब जो कारण है स्ट्रोक की टेंडेंसी को और ज़्यादा बढ़ा दे। तो इसके लिए हम अगर योगा, मेडिटेशन, इस टाइप की चीज़ों को अपनाएं तो हम अपने मेंटल स्ट्रेस को बहुत कम रख सकते हैं। इससे स्ट्रोक काफ़ी कम हो जाता है।
जी, अब खान पान की बात करते हैं। डॉक्टर गुजराल, हमारे श्रोताओं को बताएं कि वो किस तरह की जीवन शैली, खासतौर से हम खान पान की बात करें, जो बहुत लाभदायक हो सकती है अपने मस्तिष्क को स्वस्थ रखने के लिए और इस तरह की जो समस्याएं हैं, खासतौर से स्ट्रोक की बात हम कर रहे हैं, इससे बचाव के लिए।
जी। जी। देखिए, बात फिर वहीं पर आती है कि जो कारण है वही चीज़ खान पान के अंदर है। ब्लड प्रेशर की सबसे पहले हम प्रॉब्लम ले लें तो अगर हम सॉल्ट को रिस्ट्रिक्ट करें अपनी डाइट में। सॉल्ट की वजह से ब्लड प्रेशर बढ़ता है, तो अगर हम लो सॉल्ट डाइट लें तो ये काफ़ी बेनिफिशियल रहता है स्ट्रोक की प्रिवेंशन के लिए। डायबिटीज़ में हाई जो कैलोरी डाइट हम लेते हैं जिसमें हाई कार्बोहाइड्रेट्स होता है, हम इसको अगर अवॉइड करें तो हमारे को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रोक से बचने में लाभ होता है। ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स और फ्रूट्स, इन सब का बहुत ज़्यादा सेवन करें, इनमें एक्सेसिव कैलोरीज नहीं होती और राइट मात्रा में हमको बॉडी को पोषण मिलता है। तो ये सब चीज़ें। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है तली हुई चीज़ें जिसमें ट्रांस फैटी एसिड्स और सैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं, ये सब चीज़ें काफ़ी ज़्यादा कोलेस्ट्रॉल बढ़ा देती हैं। तो इन सब चीज़ों को अगर हम अवॉइड करें, जो आजकल के जैसे पिज़्ज़ा, बर्गर और ये सब जंक फूड्स हैं, इन सबको जितना हम अवॉइड कर सकें, जितना हम हेल्दी और बैलेंस्ड डाइट ले सकें, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स की मात्रा जितना अपने खाने में बढ़ाएंगे, उतना ही हमारा स्ट्रोक का रिस्क कम हो जाएगा।
जी, आपने एक बहुत महत्वपूर्ण कारण बताया, वो है स्ट्रेस, मेंटल स्ट्रेस।
जी।
तो मस्तिष्क पर तनाव और चिंता का प्रभाव हमें इस रूप में दिखाई देता है कि स्ट्रोक हो सकता है।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल।
इस बारे में क्या कहेंगे, कैसे अपने को स्ट्रेस फ्री रखें?
देखिए, स्ट्रेस एक एक अनअवॉइडेबल थिंग हो गई है आजकल। जिस हिसाब से संसार की गति चल रही है, इतना कंपटीशन हर जगह रहता है, तो हर किसी को कुछ ना कुछ स्ट्रेस रहता ही है। हाउस होल्ड लेडीज़ में भी स्ट्रेस देखा जाता है, बाहर के वर्कर्स में भी स्ट्रेस देखा जाता है, ऑफिस में काम करने वाले लोगों के अंदर भी स्ट्रेस है, इवन आप डॉक्टर कम्युनिटी के अंदर भी देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस रहता है। तो देखिए, स्ट्रेस से बचने का सबसे बेस्ट तरीका ये है कि हम हेल्दी लाइफस्टाइल अपनाएं और योगा और मेडिटेशन, ये जैसे कि हमारी पुरानी हिस्ट्री में भी लिखा हुआ है, वेदों में भी लिखा हुआ है, ये चीज़ें जितनी ब्रेन को आपको सूदन आउट करती हैं, आपके ब्रेन को रिलैक्स इफेक्ट देती हैं, इससे ज़्यादा आपको कोई भी इफेक्ट नहीं दे सकता।
डॉक्टर साहब, स्ट्रोक के साथ सीधे सीधे जुड़ा है पैरालिसिस। और जैसे आपने बताया कि अगर बाएं हिस्से में प्रभाव पड़ता है तो दायां हिस्सा हमारा प्रभावित होता है।
जी।
तो ये हमारे श्रोताओं को बताएं कि इसमें जो फिजियोथेरेपी है उसकी क्या भूमिका है?
जी। जी, आपने बहुत अच्छी बात करी। फिजियोथेरेपी एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम का। जिस जब पेशेंट को जैसे जब स्ट्रोक आ जाता है, पेशेंट उस तनाव वाले पीरियड से निकल चुका होता है जब वो हॉस्पिटल में एडमिट होता है, उसके बाद जो उसका पैरालिसिस रहता है बॉडी में, जैसे आपको स्ट्रोक आ गया और आपकी एक साइड का आपका बॉडी पूरा पैरालाइज हो चुका है, तो इसमें फिजियोथेरेपी का सबसे बड़ा रोल आता है। दवाइयाँ तो अपनी जगह काम करती ही हैं जो ब्रेन को हील करने में हेल्प करती हैं, बट फिजियोथेरेपी का बहुत इंपॉर्टेंट रोल आता है। इससे आपके हाथ पैर में रक्त का संचार बिल्कुल बढ़िया तरीके से चलता रहता है, हाथ पैर में जो अकड़न आती है समय के साथ साथ वो काफ़ी कम हो जाती है। और देखा गया है कि अगर सही समय पे फिजियोथेरेपी स्टार्ट कर दी जाए और कॉन्टिन्यूसली करी जाए तो 80% तक उस पार्ट में रिकवरी देखी गई है।
अंत में डॉक्टर साहब एक बार पुनः हमारे श्रोताओं को बताएं कि स्ट्रोक आने पर समय का प्रबंधन कितना ज़रूरी है, कितनी जल्दी हम पेशेंट को डॉक्टर के पास ले जाते हैं उतने ज़्यादा सर्वाइवल के और मस्तिष्क के स्वस्थ रहने की संभावना बढ़ जाती है।
देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया था, कि टाइम is brain, तो जितना हम टाइम लूज़ करते चले जाएंगे, जैसे ही आपने अगर स्ट्रोक का कोई भी लक्षण अपने मरीज के अंदर देखा है तो आप जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी हॉस्पिटल पहुंचे, इसको डायग्नोज करवाएं, इसके डायग्नोसिस के बाद इसका ट्रीटमेंट तुरंत स्टार्ट करवाएं। चार घंटे का टाइम जो मेडिकली कहा जाता है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगर आपका इलाज चार घंटे के अंदर अंदर पहले शुरू हो जाता है तो आपके लॉन्ग टर्म कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो जाते हैं और आपकी स्ट्रोक से रिकवरी काफ़ी अच्छी हो जाती है।
तो डॉक्टर केतन गुजराल, आज आप इस कार्यक्रम में आए और आपने स्ट्रोक कारण, लक्षण और उपचार विषय पर बहुत ही महत्वपूर्ण बातें हमारे श्रोताओं के साथ साझा की।
जी।
आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।
शुक्रिया, शुक्रिया आपका बहुत बहुत।